नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके पनी चैनल इस्टॉक से जुके सनने आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे है राना सुगर्स लिमिटेड क्या इस कंपनी को बाई करना चाहिए क्योंकि आज इस कंपनी में काफी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल है और इस कंपनी के अंदर काफी बड़ी हलचल भी होती हुई नजर आई है तो इसमें क्या हमें फायदा उठाना चाहिए या फिर जो लोग इस कंपनी में अलेडी इंवेस्टेड हैं उन्हें भी अपना माल बेच कर निकल जाना चाहिए क्योंकि इस कंपनी में काफी बड एक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में वेल आइकन को प्रेस करना न भूलें दोस्तों अगर इस कंपनी के 52 विख हाई की बात के तो आप देखेंगे 38 रुपए 30 पैसे जो की 13 जुलाई 2021 को इस कंपनी ने बनाया था और आज यह कंपनी क्लोज हुआ है आप देखेंगे 30 रुपए 10 पैसे पे जबकि आज यह कंपनी ओपन हुआ था 35 रुपए 20 पैसे के पास में दोस्तों अगर इस कंपनी के result की बात के तो आप देखेंगे net sell में इस कंपनी में 9.19% की गिरावट देखने को मिला है जबकि वहीं अगर इस कंपनी के net profit की बात के तो 87.13% की गिरावट आपको देखने को मिल जाएगा अगर इवीडा की बात के तो इवीडा भी इनका कम हुआ है 1.33% के हिसाफ से तो देखतें इस कंपनी के और detail को दोस्तों अगर इस कंपनी के बड़ी changing की बात करें दोस् पूराने थे अगर उनके नाम की बात करें तो मनमोहन के रहना आपको देखने को मिल जाएंगे तो देखतें इस कंपनी के और detail की दोस्तों अगर इस कंपनी के च्यार्ड की बात करें तो पिछले कुछ दिनों से इस कंपनी में और इस पूरे सेक्टर में काफी वड़ी growth आ अगर या company यहां पर समलता है तो ठीक है जहां तक उमीद है जी उमीद कापी कम है लेकिन अगर या company इसके next support level की बात करें तो 22 रुपए के पास का support level आपको देखने को मिल जाएगा तो जो लोग buy करना चाहते है वो चाहते हैं तो इस company को चले कंटीन्यू कर सकते हैं इस कंपनी को लॉंग टम के लिए अगर यह कंपनी आपको नीचे प्राइस भी मिलता है तो आप चाहतो एरेज भी करके चल सकते हैं तो चलिए दूस्तों आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्क्राइब करें थैंक यू